आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में बोला है कि ये सर्कल है जिसका centre three A comma three B पे है, ठीक है, विद वेरिएबल रेडियस और cut the hyperbola x square minus y square equal to thirty six. ये रेक्टेंगुलर hyperbola है, ठीक है, at point A B C D. If the locus of centroid of triangle A B C is x minus k one a square minus y minus k two b square equal to k three, thenvalue of k_1 k_2 k_3 अपने को फाइंड आउट कर देनी है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मेरी जो ये hyperbola जाएगा रेक्टेंगुलर hyperbola, वो x minus y it means so ये आई कैसे जाएगा, कुछ इस तरह जाएगा, ठीक है, एक इधर दूसरा ये hyperbola ऐसे होगा, ठीक है। अब इन्होंने बोला है कि इस पर एक सेंटर है जिसका three A comma three B centre है, ठीक है, ये सिक्स कॉमा जीरो वाला पॉइंट होगा, ये माइनस सिक्स कॉमा जीरो, ठीक है, ये अपना ओरिजिन है जो hyperbola का सेंटर है। आ, इसका locus बताना ए बी सी का। अब ये सर्कल जो है क्या करता है, इसको कट कर देता है, cut the hyperbola in four points, ठीक है। मान लेते हैं कुछ इस तरह से ये यहाँ पे कट कर देता है फोर पॉइंट्स पे, ठीक है, और वो फोर पॉइंट कौन से हैं, तो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये मेरे पास सी हो गया और मेरे पास ये डी हो गया, ठीक है। तो यानी ट्रायंगल जो ए बी सी बनेगा ये कुछ इस तरह का बन जाएगा यहाँ से। अब देखिए ये ट्रायंगल अगर ए बी सी इस तरह से है तो इसमें क्या होगा कि सबसे पहले तो यहाँ पर इनके क्या करता हूँ मैं, कुछ प्रॉपर्टी होती है एक ट्रायंगल की, ठीक है। ये देखिए कि सबसे पहले डी जो पॉइंट है वो मेरा ये इस तरह से, ठीक है, मैंने डी को कंसिडर नहीं किया हुआ है अभी, ट्रायंगल में कौन सा ए बी सी को ही कंसिडर करना है। सो यहाँ पे अब सर्कल का जो सेंटर है ये कहाँ पे है, ये सी मान लेते हैं three A comma three B पे है, ठीक है। सो इट मीन्स जो सर्कल का वो सेंटर होगा वही मेरा सेंटर किसका होगा, एक तरह से जो सेंटर जो three A comma three B is the circum centre, ठीक है, ऑफ ट्रायंगल ए बी सी हो गया। इसका मतलब यही तो सरकम सेंटर का यही तो मतलब होता है, इसकी वर्टिसेस से बनाए गए ट्रायंगल का जो सेंटर होगा, ठीक है, बनाए गए सर्कल का जो सेंटर होगा वो उसका सरकम सेंटर होगा। तो इसका यानी सी सरकम सेंटर अगर बोलें तो वो three A comma three B आ गया इस ट्रायंगल का, ठीक है। And from the property of of rectangular hyperbola, ठीक है, hyperbola, from the property of hyperbola क्या होती है कि अगर इस तरह से कोई एक ट्रायंगल बनता है, ठीक है, और अगर कोई कट करते हैं और ट्रायंगल बनता है तो उस ट्रायंगल का ortho centre, ortho centre of triangle A B C ये क्या होता है, lies on the hyperbola itself, ठीक है, ये मेरे पास प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है।
सो इस पे ही लाई करेगा। अब देखिए अगर ऐसा है तो यहाँ पे ऑर्थो सेंटर जो होगा उसका ऑर्थो सेंटर वो क्या होगा, इटसेल्फ hyperbola पे ही लाई करेगा। यानी मैं मान लेता हूँ लेट ऑर्थो सेंटर के कोऑर्डिनेट है x one comma y one. अब देखिए फिर अब centroid के locus चाहिए तो let centroid of triangle ABC, ये क्या है, एच कॉमा के locus चाहिए तो एच कॉमा के मान लिया। We know that कि जो ये क्या होता है, ओ, ये जी centroid, ये जी है, ठीक है, और ये एच मेरा क्या है, ओ जी एच, या फिर बोल सकते हैं ओ जी सी, ठीक है, कुछ भी बोल दो। यहाँ पर मैं ओ जी सी बोल देता हूँ। ये जो ओ जी सी है ये टू रेस टू वन में डिवाइड होता है, ठीक है, यानी जो centroid है ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर को टू रेस टू वन में डिवाइड करता है, ये मेरी प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके मैं यहाँ पे क्या निकालने का कोशिश करूँगा, इस जो centroid जी और एच का locus निकालूंगा, ठीक है। सो देखिए ओ की तो मान लीजिए x one comma y one जो कि इस hyperbola को सेटिस्फाई कराएगा, और जो जी के हैं ये एच कॉमा के माने हैं, ये टू रेस टू वन है, और जो सी centroid है, सॉरी सरकम सेंटर है, ये मेरा three a comma three b है, ठीक है। सो यहाँ से रेशियो वाली प्रॉपर्टी से एच क्या हो गया, two into three a plus one into x one by two plus one, यानी six a plus x one upon three, ठीक है। ये तो मेरा एच हो गया, और के क्या हो गया, यहाँ से ये के निकल के आ जाएगा two into three b plus one into y one upon two plus one, यानी six b plus y one upon three, ठीक है। ये एच आ गया और ये के आ गया। अब देखिए इसका अपने को ये जो एच और ये जो एक्स वन है, यहाँ से अगर मैं देखूँ तो एक्स वन क्या है मेरा three h minus six a and जो वाई वन है three k minus six b. Equation of hyperbola क्या दिया हुआ है, x square minus y square equal to thirty six, x square minus y square equal to thirty six. It means कि ये hyperbola इटसेल्फ उस पर लाई करता है। सो इसका मतलब मैं यहाँ से ऑर्थो सेंटर बोल सकता हूँ कि जो इसको सेटिस्फाई कराएगा y one square equal to thirty six, hence three h minus six a का square minus three k minus six b का square that is equal to thirty six. So three अगर कॉमन ले लिया, एच माइनस टू ए का स्क्वायर, नाइन कॉमन आ गया, के माइनस टू बी का स्क्वायर, ठीक है। ये नाइन कॉमन ले लिया तो ये आ गया इक्वल टू में फोर, और ये क्या है x minus k one a, तो यहाँ से के वन ए का मतलब के वन की तो वैल्यू टू है, ठीक है, और y minus k two b, k two की वैल्यू मेरे पास टू है इक्वल टू के थ्री, और के टू की के थ्री की वैल्यू मेरे पास यहाँ से क्या आ गई कंपेयर करने पे फोर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।